देखिए आपका यह बार बार दिली जाना न मुझे समझ में नहीं आ रहा है वो कमान सुनेना तुम भी बार बार एकी सवाल पुछती हो अरे सुनेना तुमको मैंने बढ़ाई तो था कि है मैं दिली में अपने कुछ पार्टर के साथ में करना यह बज़ा शुरू करने जा रहा हूँ रिलेक्स अरे इसके लिए बार बार दिली जाने के क्या ज़रूरे था आपको बना बना बिसनस है नहीं आपका अरे सुनेना तुम भार बात भी बहास करती हो समझते क्यों यहो वही क्या मेरी पैकिंग यह नहीं अभी तक तुम जानते क्यों मैं कुछ जाना है मेरी फ्लाइट के टाइम हो गया है अपने आप कर लो अपनी पैकिंग कोई काम ठीक से नहीं होता है तुमसे दिली काम से जा रहे हो ना तो यह स्वीमिंग कॉस्ट्यूम इसमें क्या कर रहे है बेवकुप समझाय क्या मुझे अरे सुने ना दिन भर काम करने के बाद थोड़ा थक जाओंगा तो मैंने सुचाए कि शाम को स्वीमिंग करूँगा इसमें कौन सा पाहर टूप पड़ा यार अर्ण लो तुम नहीं बसलना ये लो अर्थ वार अर्ण नहीं रहने दो वना आप समझोगे के बेकार में शक कर रहे हूं रलाक्स जानता हूं तो मुझे पर कभी शक नहीं का सत्ती हूं बहुत प्यार करती वरा मुझसे वह? दिशा भी तक नहीं है दिशा!? आपने बताया नहीं के दिशा भी साथ जा रही है आर रेसी कोई बात नहीं है सुने ना बूर्ण और वार्ण ना मैं कहीं नहीं जा रही हूं मैं तो बस सर को ये ज़रूरी पाइल देने आए थी ये लीजे सर यह फाइल जो आपने मंगवाई थी, इसमें वो सारे जरूरी पेपर्स है, जो आपने कहे थे और यह रही आपकी एटिकेट और होटल की बुकिंग के कागजाद ठीक, मैं देख लेता हूँ, तुम जा साथी जी साथ, बाए माँ तुम नही होती दिशा, तो नजाने मैं अकेले इस सब कैसे मिनेज कर पाता दिशा नही होती, तो क्या हो जाता ऐसा क्या कमार कर दिया दिशा निए अब ये सब काम तो कोई प्यून भी कर सकता है ना अब इसके जगा किसी लड़के क्यों नही रख लेते नोकी पे अरे सुने ना, तुम्हारी यही बात तो मुझे बहुत याद आने वाले दिली में बहुत प्यार कर दियो था मजसे तो अपमे साथ दिली क्यों नही ले जाते हूँ आपको पता है, कितनी अकेली पर जाती हूँ आपके बिना पका, अगली बार से मैं तुमको पका अपने साथ लग के जम दूँ पका? प्रांगस, महरे कसम सुने ना, में टेक्सी आगी है, में फ्लाइट कर वक्त होगी है अपना ध्यान रखना, टाइन से खाना वाना खाले लो और फोन करना प्लीज तुम्ही अपना ख्या रखना हाँ, मनीश अभी अभी दिल्ली के लिए निकल गया है मैं भी थोड़ी दे में निकल रही हूँ सारी तैयारिया हो गई है ना चीक है अरे निकल गया हूँ गर से, अरे मत भूचो यार आज तो सुने ना ने पकड़ ही लिया था अरे मेरा सुर्मिं कॉस्ट्यूम को देख लिया उसने सावान के साथ अरे यार बड़ी मुर्शियों से समाल पाया हूँ बहुत चालाग हो रहा था हूँ आगे से होश्या रहना बड़ेगा उसके साथ में चलो तुम फोन रखो मैं पहुच कर बद करता हूँ क्यों साथ अपनी बीवी की बात कर रहे थे तुम गाड़ी चलाने में धान दो बात है सुनने में नहीं गाड़ी तो साथ एवन चलाता हूँ मैसे साथ हवाईजाज में बैठा नहीं मैं आज ता कैसा होता है अंदर थे साथ मैं तो हवाईजाज का ड्राइवर बनना चाहता था लेकिन किसमत मैं टैक्सी का ड्राइवर बना दिया मगर मेरी अलका भी किसी है हवाईजाज से कम नहीं है यालकर कौन है? जाप पोतो मेरीज, गाली का नाम है. एक मिंद जाहरो को यहां पी, बुजे कुछ काम है. हलो, जाप तेलग नावर पोचा हूं? कस्टमर इंतजार कर रहा है? बस सब फंदरा मिंट में पोचा हूं, फंदरा मिंट में. साब यह आवाज किस्टीज के आरही है? तो उपने काम सा मतब रखो ना? चुप चाप गाड़ी चलाओ. साब, आपकी फ्लैट कितना में जगी है? एरपोर्ट नहीं जा रहे हैं हम. एरपोर्ट के पास में होटन Green Lily है. वहाँ पर ले लो. साब, वो तो दो किलोमेटर आगे है. अरे तो अच्छा ही है ना? इसी बहाने से तुम्हारी अलका को कुछ पैसे कमाने का वॉका मिल जाएगा. साब, वो बात नहीं है. एरपोर्ट पे कस्तमर इंततार कर रहा है. दूसरे गरहा को मेरी तरब से सौरे बोलना. साब, लो आगे आपका होटल Green Lily. कितना हुआ? साब, साड़ी चार सो. साब, छुट्टे नहीं हैं? कोई बात नहीं, टिप्स समझ कर रख लो. थैंक यू. सर, यह नहीं आपके चार. और तुस्टीजी सर अपको? ठीके सर. स्क्यूज मी. ये सर. मेरा नाम रॉशन कुमार है. मैंने हाँ अपने एक डिलक्स कम्रा बोग किया हूँ. हाँ, सर. मिस्टर रोशन कुमार. रॉम नंबर 301. सर, ये लीजी. स्क्यूज मी. मैं रॉम के साथ वाला 302 या 303 गर खाली हो तो. क्यूं सर? मेरा मतलब है कि मुझे मेरा रॉम पसंद नहीं है, तो मैं वहाँ पर शिफ्ट हो जाँ. माफ किजिए, सर. कोई भी कम्रा खाली नहीं है. मगर आप चिंता मत किजिए, यहां के सारे डिलक्स रॉम एक जैसे ही हैं. आप अपना आईडी देंगे, सर? शूर्ट. यह लीजी. तब तक आप अपने डीटेल्स भरिए. जी. थैंक यू सर. चलिए सर, मैं आपका समानाओं की कमरे में रख देता हूं. आइए! कबर्दार्स! तो पीना मुस्ते पुझे, मेरे समान बहात भी लगातो! पटो! सुब.. मापके जी सर. यह सक हरूसाद में मैं वे. बेवजा मुझा दाट दिया. रिलाक्स. अब दो दिन शांती ही शांती है. अब दो दिन शांती ही शांती है. वी से किच-किच-किच-किच ना किच-किच-किच-किच जीन हाराम कर रखाओ सौरत ने मेरा रिलाक्स देखें जड़ा तीवी पर क्या रहा है घर में तो बीवी रिमोट देती नहीं 24 घंटे अपने ही प्रोड़ाम देखते हैं भाई बहुत जोर की भ्रोग लगी है कुछ खाने का ओडर देता हूँ हालो एक काम करो एक प्लेड सिज्वान फ्राइड राइस विद एक्स्ट्रा सॉस तैंक यू गर्मी सी फीर हो रही है सब हो कुछ नसा हो रहा है दम सा घुट रहा है यहां पर लगता है यह इसी काम नहीं कर रहा है ठीक से कौन है मैं पूछता हूँ कौन है वापे बॉद मॉर्निंग सर्व पूम सर्वेस इतनी अच्छी कुछ भो किसके लिए ले जा रहा है भाई अधे रूम नंप टीन सर्वेस ना उनके लिए बहुत ही सडियल है वो देख लेना तुझे एक रुपे की टिप नहीं देगा वो अब या सा मत बोल यार अज सुबा से बोनी भी नहीं देख लेना बेटा आज कुछ नहीं मिलने वालो तुझे जा रूम सर्वेस मैं पूछता हूं कौन है इसो तुम मुझे डलाने की कोशिशिश हमत करो अले पेट गुसा मस्का हूं मुझे है यह किसे बत करें अंधर? बच नहीं सतता तू तेक अब परफोज गन है ना किसी के पाफ से नहीं टरता हूं धूट कर दूँगा जान संभार दूगें! एक जाद में आवाबना जोली वाबुगाद! क्या हुआ? अंदर से गोली ने की आवाज आ रही है तु तु यही हुख मैं जिक उठीकाट को ब्लग के लाता हूँ आप अप प्लिज यांतर खड़े हो जाए अड़े, यह कैसी आवाज, तर आके मताईगा, इस कम्रे से गोलिया चलने का आवाज आ रही है, अब आके मचे जए, अब आके बचेगे, गोलिया जल रही है, यहां गोलिया, आप निकल, रमिश, रमिश ही यह वो तरमाता, हाँ, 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 ही दर राम बताई हुझे, अभ तुम्हें नुकसान की भड़ी है? वी किसी को मार दीथा है तु मैं सर तु मैं के्ल सहे एकलुम है तु लो पीज़े जा पीज़े जा मैं दित अ अब इस हो टल में आके भहर बडिंग धूरी खिंज़ी की छलो, छलो मैं सी C.I.D. को कॉल करता हूँ अब क्या होगा? अरे C.I.D. के आने से पहले हम दो यहां से भाग चलते हैं चल चलो जल्दी करो यार C.I.D. अवला सो भाग पना मुश्किली नाम मुम्कीन है अरे यार तुम ऐसी मुनूस बादे क्यो करती हो तुम्हे काम करो तुम यह शहर छोड़ा कहीं दूर चले जो और सुनो मुझे फोन मत करना मैं तुम्हे खोदी फोन करऊंगा ठीक है एक मनटे आप लो कटी आप लो कीशे जाई यहां से गोलियों के आवाजे आ रही थी और एक गोली तो हमारे बहादूर गार्ट रमिश को भी लगते लगते रह गई इस जल्दी से हॉस्पिटल लेके जाओ जल्दी आये यही है हाँ सर यही है 301 इसमें मिस्टर रोशन ठहर है अच्छा एक बात बताईए इस कमरे के अंदर आने का या जाने का इस दर्वाजे के अलावा और भी कोई रास्ता है कोई खिड़की से अंदर बाहर जा सकता है बीच में कोई दर्वाजा बिर्वाजा है बात्रूम बित्रूम में सर यह इंटरकनेक्ट रूम है 302 से तो इसका दर्वाजा 302 में है यह 302 में कॉन ठहर है? मिस्टर कुमा ठहर है, पर वो अब होटल में नहीं है फ्रेडी, दियान डखना सर्थ कम करो स्मेरेजर को बला लो और अमारे लोगों को भी स्वरी, मैंजर गंद बलो मैंजर गंद बलो मिस्टर रोशन? सर, इन्हें क्या हुआ? लगता है, इन्हें किसीने गुली मार दिये एक काम कीजिए मुझे मिस्टर रोशन और कुमार दोनों के पूरे के पूरे डीटेल्स चाहिए अभी इसी वक्त जाये की किसा? इस कमरे का कुना-कुना चाल वरो एक-एकिंग चेक करो सर, इस कमरे में बहुत सारी गुलिया चली है सर, साथ बुलिट्स चलिए साथ बुलिट्स चलिए और ये देखो ये गन्ड बताने ये गन किस की है इसो रोशन की है ये और किसे की देखो शिया इसमें शायद पाँच बुलिट्स बुलिट्स चाहिए हाँ और सर, घ्रानी की बात ये है कि सारी गुलिया इक रिशामे नी चलिए परके इस कमरे में चारो तरफ हमना दूंगो जेए हाँ लेकित सब इखो नी दिवार पे गुलिया क्यो चलाया सिर्क ही है ऐसा तो नहीं कि रोशन ने अपनी आत्मरक्षा के लिए गुलिया चलाई हो वो सकता है काम करो बोड़ी अच्छी तरसी चेक करो देखो इसके कपड़े में कुछ आइडिटिफिकेशन होगरा मिलता है क्या यह तेखिए सर एक आधिमी के डोगवय कि द्रीविट लेसंस तरसी अवक्लᵉ वारू प्लेजाब अवासर एा तँये एक मनुष के नाम पे और दुसरा यह खुद रोशन नाम पेजै वाजिए मनुष रोशन सर पहिन कर तो मंश के नाम है सब इसका मतब यह आदमी आपकी पैचांग चुपाता है हाँ सर्फ मेरे इडिटिन्स इस फ्लोर पर और कितने गेस्ट हैं सब की लिश्ट चाहिए मुझे इस फ्लोर पर सिर्फ चार कमरे बुप थे और उनने से तभी कोई भी नहीं है मुझे नहीं पता इनका असली नाम रॉशन नहीं, मिस्टर मनीश है मैडम आप होटेल के बिजनस में है आपके लिए यह सब पहचान लेना चुटकियों की बात होनी चाहिए बाफ कीजे मैं शाहिए मेरे देखने में ही गलती हो गए उगी सर अगर देखा जाए तो यह सारी खिर्कियां सील्ड तो अगर मुझ्रिम अंदर आया है तो या तो इस कनेक्टिंग डोर से आया है या फिर में डोर से स्निया जी और एक काम आपके इस फ्लोर पर जो सी सी दिवी कैमरा है उस काम में फुटेज देखना है अभी अब आप कि नौ से ग्यारा का फुटेज का अगया नहीं डिशायर कि सुथे नो से ग्यारा के सारी फुटेज को बिता दिया है और इसी वब तीस्रे माले के सारे महानों ने एंट्री की थी अब समझाए इसका मतलब आपके अपके होटल में ऐसर जो कुछ हो रहा है इसमें आ वोई ऐसा क्यों करेगा? मेडम, फुटेज तो कोई अंदर वाला ही मिटा सकता है और हो सकता है कि वो शायद आप ही नहीं नहीं सर, आप यह कैसी बाते कर रहे हैं? मैं ऐसे कैसे कर सकती हूँ? क्यों नहीं कर सकती, कमरा आपका है, इस कमरे का पूरा कंट्रोल आपके हाथ में, कुछ भी मुम्किन है? नहीं सर, म-मगर एक मिनट, आप सच बोल रहे हैं अजूट, इसका फैसला तो अब ACP सर करेंगे सर, सर पता चल गए, कुल मिलाकर सिफ साथ ही गोलियां चली है, पांच दीवारों पे कमरे में, एक मनीश को लगी है, और एक बाहर में दोर पे, और पांच बचीये मैगजीन में, यह सर, सर, हाँ, क्या बता है जला, सिसी टीवी फोटेज से कुछ मिला? सिसी टीवी फोटेज जी मिलास, किसी ने खिर कुंदो होटेज को बता दिया जी है यह कैसे हो सकता है? आईए, सिन्हा मैडम जी आईए, यह क्या हो रहा आपके होटल में, बताए किसने किया ही है? मुझे कुछ भी निह पता इस बारे में, कैसे बताने है आपको? आप इस होटल की मैनेजर हैं, आपको बता होना चाहिए किसने की आई? सर, मुछे नहीं पता बात बताईए, यह रोशन, मेरा मतलब है मनीश क्या पहले भी कभी आया था आपके होटल में? हाँ सर मिस्टर रोशन, पहले भी कई बार इस होटल में आ चुके हैं बोलो, जो इसी फ्लोर पर रह रहे थे, उनका क्या? सर, वो अक्सर, जब भी मिस्टर रोशन, मेरा मतलब है मनीश जी आते थे, तभी वो लोग आते थे और आसपास का कमरा ही लेते थे अच्छा, मनीश जब आता था, उसी दोरान ये चार लोग भी आते थे और आसपास के कमरे लेते थे, मतलब ये लोग एक दूसरे को जानते थे ये बात आप हमें अभी बता रही है, अभी बता रही है श्रीया, ले चोलो इने प्योर, सब पता चल जाएगा नहीं, मैने कुछ नहीं किया, चली, सब पता चल जाएगा हमें, चली सर, ये मनीश तो इसी शहर में रहता है न, तो फिर उसे क्या धरूर था पड़ी, महिने में दो दो बार होटल में रहने की ये तो फ्रेडी, अब मनीश के घरवाले ही बताएगे, कि मनीश महिने में दो दो बार यहां के क्यों रहता था और वो चार लोग भी कौन है, इसका भी पता लगाना पड़ेगा बनिश, क्रीम लेलिंग होटल में था, और वो मुझ से कही घर गही था कि दिल ली जा रहे है ज़रूर किसी ने किटनाफ कर लिया होगा और कुनी और जबर्दस्ती उस होटल में लेकर चले गया होगा ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है विरेखे नकली आएकार आपके पती अपनी मर्जी से वाह उस होटल में ठहरे थे रोशन के नाम से इना बड़ा जूट बोला सिर्व इतने ही नहीं मनीश जी इस होटल में कम से कम महीने में दो बार रुका करते थे और ये सिलसला पिछले छे महीने से चल रहा था क्या कहूं इसके बारे में आप लोग सी आईटी वाने आप ही बताईए कि वह ऐसे क्यों कर रहे थे आपके पती का किसी दूसरे आउरत के साथ कोई समन्ध और उनने कुई क्यों मारना चाहेगा जरा धेयन से देखना इन दूनों की कमरे मनीश जी के कमरे के बिल्कुल बगल में थे ये तो रोहित और प्रभाद है रोहित और प्रभाद? लेकिन ये तो रभी और जिवेक है नहीं ये रोहित और प्रभाद है Manish के बज़ पन के दोस्त क्या है दुनों भी भी होटल में रुके हुए थे जी हां Manish जिस होटल में थेठ로 थे यह लोग उसी फ्लोट पे अपना भी कमरा बुक करवाते थे अचीब सी बात है पर यह मनीश को नहीं मर सिकते यह मनीश के बच्पन के दोस्त है इनका नंबर यह एड्रस है आपके परस रोहित में तो अभी कुछ दिन पेले ही नहीं जगा शिफ्ट किया रोहित का इड्रेस नहीं है प्रभाद का है आप उधर पर हैं? आप तो दिली कहे हुए थे ना? हाँ कुछ जरूर सवान भूल जाता वही लेने बापीस आना पड़ा अभी कुछ दिन और मुझे बाहर रहना पड़ेगा अगर कोई आके मेरे बरे में पूछे तो कह देना कि मैं विदेश किया हूँ पता नी कब लोग होगा आप विदेश जा रहे? अरे, जा नहीं रहा हूँ पर तुम कह देना ना? देखे, आप मुझे सच-सच बताइए कि आपने कोई गड़बर तो नहीं की ना? कोई भोग कहते हैं कि गड़बर नहीं की ना? अरे, क्या हो रही है सब? मिस्टर प्रबाद गड़बर? ज, जी नहीं, मगर आप लोग? हम लोग मैं, CID से हैं CID? मेरे पती ने कुछ गलत तो नहीं किया ना? यह भूचिए कि आपके पती ने क्या गलत नहीं किया गलत नाम से, होटल ग्रीन लिली में ठहरे वे थे वोगा जया उनके दोस्त मनेश का कुछ मुझे खुछ? जी चलिए बाहर चलिए मैंने आपसे कहा कि चुपचा बाहर चलिए अरवाद यह न तुमने? अरे सर, यह तो यहीं पर है हम, आइए आपका सहर सपाटा हम करवाते गुड अप्टरणोन सालूं के साभ वेरी गुड अप्टरणोन तारिका जी यह क्या है बाई साभ सालूखे को गुड अप्टरणोन और वेरी गुड अप्टरणोन तारिका जी है यह भेदवाओ क्यों है? अरे वो क्या है डॉक्साब जो ज़्यादा सुराग देते हैं C.I.D. का लगाव उनके तरफ ज़्यादा होता है तो ठीक है आप सुराग लेते रहे मेरी कैसर होता है सुराग डिरमणा अरे अरेकर के सर आप तो बुरा मान गए सर तो फिर क्या करूँ अरे अभिजीत star का यह कहने का मतलब नहीं था अमस्जीन कहने का मतलब यह था कि तारिका जी जो है वो सुराग देती है लेकिन असली पोकता सबूत कौन देता है आप देते हैं गुड बोई, गुड बोई एना अभीजीत सर यही मतलब दा तुमारा? हाँ ठीक है ठीक है वो छोड़ी एसा पहले यह बताईए आपने हाँ बुलाया क्यों कोई एमेर्जेंसी है क्या? फिलाल तो इस गोली के बारे में बात करने हैं यह जो मनीश को लगी थी बिलकुल, यह गोली जो मनीश को शरीर से निकली है और आप लोग जान करके हैरान होंगे कि यह गोली इस गन से चलाई गई है जो आप लोगों को उस कमरे में से मिली थी शायद मनीश की गन? सर यह भी तो हो सकता है कि यह गन खूनी की हो और हडबडी में वो इस गन को वहीं छोड़ गया है नई श्रिया ऐसे होने के चांसे थोड़े मुश्किल लगता है क्योंकि इस गन पे जो फिंगर प्रिंट के निशान मिले हैं वो मनिश के ही है और अगर आप लोग इस गोली को घ्यान से देखेंगे तो इसमें आपको एक मांग देखेगा ब्लंट मांग ऐसे मांग तो तभी बनेंगे जब गोली रिवाउंड हो जाए मतलब किसी पोस चीज से टकरा के वापस लोट जाए अपनी दिशा बदल बिलकुल अभी जे और यही इस गोली के साथ हुआ है यह गोली कहीं जाकर के टकराई और फिर इसने अपनी दिशा बदल दे मतलब मनीश ने गोली चलाई शायद दीवार से टकराए के खुद इसे लग दे और जाने अन जाने में मनीश अपनी मौत का जिम्मेदार बन गया सर लेकिन होटल की कमरे में जो हमें बाकी गोलिया मेली उगा क्या तो सारी की सारी गोलिया इसी गन की इसी से चलाई गई इसका मत्रब सारी गोलिया मनीश ने चलाई है मतलब उस कमरे में और कोई था ही नहीं ऐसा लगता नहीं है कि कुछ और ही चक्कर है हो सकता है कि खूनी के पास देसी कट्टा हो जिसमें से शेल नहीं निकलते हैं टेट मिलेड आ संदेश, बुलो अच्छा, ठीके, ठीके, मैं आती हो जार मजए ओके, बाए संदेश, तुम्हें नहीं मालो नहीं, सेरियसली नहीं मालो ओए गोड, क्या करती हो तारेका तुम्हें अभीजीद को संदेश के पारे में नहीं बताया इस बढ़ यार सर में क्या करो मुझे मुझे मौका ही नहीं मिला क्या मौका नहीं मिला यार क्या हम बता तीजे कॉछ को गओं है कॉछ है इस फिसलिश वो वो सेंट्र लाब में काम करता है यह इने रिपोर्स वरग beginnings वहीं बना कर देता है हूमें रिपोर्स अच्छा अच्छा वो है मुझा लगा की क्या लगा, तुमें क्या लगा? मुझे तो भोग मतलब था नहीं था नहीं रा पता नहीं था फिचारेगी वोग अचली, मनुष्य कुछ रपो्ट जाने बाकी है तो, वही लेने जा रही थी चार बजह मुझे भी पोना है हाँ हाँ हलो अठीक है ठीक है हम लोग आते है तारिका जी आप तब तक संदेश से मिल लीजिए तब तक हम रोहीत और परबाद से मिल के आते है आप लोग हमें साफ साफ बता दीजी आखिर माजरा क्या है ये यही तो हम भी जानना चाहते है आखिर ये माजरा है क्या कैसा माजरा सर हाँ सर हम तो ये समाजने आ रहा है कि हम जैसे शरीफ लोगों का CID बीरो में क्या का सर ये शरीफ लोग काफी अच्छा मजाग कर सकते है सर कैसा मजाग सर मनीश को जानते हो मनीश? मनीश को तो जानते हूंगे निखिल तभी तो मैरने में दो बार वोटल में जाकी ऐसे साथ ठेरते थे सवाल यह है के मनीश का खून क्यों किया तुमने खून? मेरे पती नी खून कर दिया? यह क्या करें, सर? अब ने किसी का कुन ने कैसा रहा रहा है? तो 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 दिली जाने के बहाने तुम लोग होटल में गए थे? क्या कर रहे थे वहाँ? यह लोग ना तो सिफ होटल में रुपते थे, बलके अपनी गलत पहचान देते थे नखली आईडी दे कर हद कर दी आप लोगोंने तो अगर मेरे पास इसकत बेलन होता ना तो मैं आपका बताती सर एक मने सर आपसे कुछ बात करना चाहता हूं बोलिये सर अगर बुरा नहीं माना तो एक बात पूछो हाप पूछो, क्या बात है? सर अपकी शादी होगी क्या? तो बीवी की शिकायदों के इतनी लंगी लिश्ट हाँ सर रिसली हम तीनों दोस्त महीने में एक दो बार बार होटेल मिलते थे सर थोड़ा चेंज होता था थोड़ा बदलाव होता था और आपसमों थोड़ी कपशाप मार लेते थे बस सर कपशाप मारते मारते खोन कर दिया मनीश हम क्यों मारेंगा मनीश को सर तो दोस्ता हमारा सर अगर मनीश दोस्ता तो फिर आप लोग होटेल से भागे के वह हम थोड़ा घवरागे से बस हाँ सर अच्छा अब एक कदम घर के अंदर रखकर तो दिखाओ अब तक तो सिर्फ तुमने मेरा प्यारवाला गुस्सा देखा था लगर अब तुम मेरा गुस्से वाला गुस्सा देखोगे और हां रोहे तुम तुम्हें भी घर घुसने की जुरत नहीं है अब अपनी सारी बची वी उमर उस होटेल में जाना सारा समान तमारा वही बेख दूँगी चलो, चलो, छोड़ो ने यहीं पर सर, अब देखा देखा सर आपने, हमारी बीभी हमार साथ कितना फुरा शलूप कर रही है तेखे तेखे तेखे, यह यह आपका घरेडू मामला है, आप खुद ही निपटी है आप यह बताईए कि, मनीश की किसी से कोई दुश्मनी थी सर, मैं किसी दुश्मन के बारे में कभी बताया ली था उसने अच्छा तो यह कुमार कौन है? कुमार? यह कुमार? नहीं मालो, कौन? कौन कुमार? जो 302 नंबर कमरे में ठाहरा था मनीश के बगलवाला कमरा सर, हम किसी मिस्टर कुमार को नहीं जानते है सर, हमारा तो क्यो दोस्त भी निया जिसका नम कुमार है यह सर यह सर जेखना है हेलो, तारिक जी अच्छा-च्छा संदेश के हैं से संदेश लेके आगे हैं हम तो मिलते हैं? जी तारिकर जी, क्या संदेश भिजा, संदेश बाबुने हमारे लिए? ऐसा संदेश, जो इस केस की जड़े हिला देगा. ऐसी क्या खबर है, जिससे केस का रुकी बदल जाएगा? क्या है वो है साथ? वो बात है, मनीश की मौत की वज़े है. असली वज़े है, जो अब पता चली. असली वज़े? सर, मनीश की मौत तो गोली लगने की वज़े से हुई थी न? यहीं पेच है. शेया, यहीं दोका खा गए हैं, मनीश की मौत गोली लगने की वज़े से हुई ही नहीं. इसकी मौत की वज़ा है पेस्ट्रोजन कारबाइब पेस्ट्रोजन कारबाइब? ये क्या होता है? बहुत खतरनाथ केमिकल है ऐसा केमिकल जो इंसान अगर एक बार छूबी ले जरा सा छूब ले तो उसकी मौत पकी और ये जहर मनीश के शरीर में गया है इसके अंगूठे से अंगूठे पर जहां इसने वो केमिकल छूआ है वहां से ये चमडी जल गई लॉक्टर साब ये जहर को फैलने में कितना वक्त लगता है? वैसे तो इस जहर को छूने के बाद इंसान की मौत को 10 मिनट लगते हैं लेकिन ये 10 मिनट उस इंसान की जिद्दगी के सबसे भयानक 10 मिनट होते हैं वो घबराने लगता है, डरता है, उसे हैलॉसिनेशन होने लगते है कमरे में कोई नहीं है, फिर भी वो ऐसे ऐसा लगता है जैसे कोई है और इसी घबराट में वो क्या करता है, उसे कुछ समझ में नहीं आता है अच्छा, तो मतलब उस वक्त मनीश के कमरे में कोई था ही नहीं और हैलॉसिनेशन की वज़े से उसे लग रहा था कि वहाँ पे कोई है जो इसे मारना चाहता है अपने बचावे में इसने गोलियां चलाई और एक गोली किसी चीज से टकरा के इसे लग दी लेकिन ये गोली से नहीं मरा है, मरा है जहर की वज़े से, है ना? बिलकुल, और ये जहर किस चीज को छूने से इसके शरीर के अंदर गया है इसका भी पता हम लोग लगाई लेंगे बस ये तो पता चले गया है कि मनीश के शरीर में जहर हम उठे के ज़री है अब हम एक काम करते हैं इस पूरे कमरे में ये स्पेशल स्प्रे करते हैं और स्प्रे की वज़े से जहां भी कमरे में रंग गुलावी हो जाएगा समझनों से अरवाईए चलो एक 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 इंच पर मार के देखो है सर यह रिमूट गुलावी हो गया सर यह पानी के बॉट्टर आप यासेश भी अरे दोखो बाउस याएश से और टेबल भी आए एक कबड का हैंडल भी सर यह बातरूम का नल भी गुलावी हो गया अपलब इतनी चक है जहर लगागा है आस वरूंके खुणी ने एक बी इंच नहीं चुड़िये एक एक इंच पर उसमें जहर लगा दिया जहां पर भी मनीश चाता वहीं पर उसे जहर लग जाता उसका मकसद एक ही था किसी भी हालत में मनीश को खतम कर दो पर सर, एक बात समझ में नहीं आगा है। क्या? अगर खूमी ने पूरी प्लानिक कर रखी थी मनीश को जहर के ज़री मारने की फिर उसे मनीश को गोली को चगा है। सर, हो सकता है कि जहर और गोलाबारी में आपस में कोई संबन्ध है यह नहीं। दो मुझ्रिमों ने दो अलग अलग तरीके से मनीश को मारने की कोशिश की और संयोग से एक ही वक्त तर इतना बड़ा संयोग? ऐसा मुम्किन है कैसर? सर, आप कहा है आपकी आवाज आ रही है लेकिन आप कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। निकिल, तुम मुझे देख नहीं सकते मगर मैं आप सब को देख सकता हूँ। श्ष्ष्ष्ष्ष्ष॥ अरे, कहां चले गए सब के सब के अरे सर, मैं आपको बता नहीं वाला था, सर, जब मैं स्प्रे करते करते यहां तक आया, तो मैंने यहां पे छेद देखा, और सर, इस छेद में से कंबरा नंबर 301 का पूरा नजारा दिख सकता है दिवार की आर बार चेद बनाया है, जरूर यह चेद इस कुमार नहीं बनाया है, जो इस कबरे में ठहरा है, कुमार, 301 में ठहरे हुए मनीश पर नज़र रखने के लिए, नेकिल, चॉली को लेकर आओ, एक पुछ रहे, तरह कुमार का फोटो दिखाओ मुझे, कुमार का नहीं, पताने ऐसे क्यों लगता है कि इस चेहरे को पहले भी कभी देखा है मैंने, कहीं तो देखा है, जाना पहचाना असा चेहरा है, मगर सर इस कुमार को तो हम अभी तक ढून भी नीबाय है, जिद भी दुष्यन्ते चेरा देखा है मैंने कहीं तो सुर सुर कर? चेर है आपने उुझे गुनाया जोली बताओ यह चेर यवार ख़के लिख वीवार के आरपार मुझे नहीं पता सर यह पेले ली फोल नहीं था पेले नहीं था नहीं सब जाओ इस होटल में किसी को कुछ भी पता नहीं जाओ ये चेट जरूर कुमार ने बनाया है जरूर कुमार ने बनाया है मन इसके ओपर नजर रखने के लिए कुमार अब पता चल गया है कॉन ये कुमार ये मुच वाल आद्मी यानि मिस्टर कुमार कोई और नहीं है सुनेना जी है मैं बला भेस क्यों बदलूंगे यही तो हम जानना चाहते हैं ऐसे क्या मजबूरी है कि आपको सुनेना से कुमार बनना पड़ा भेस बदलना पड़ा आपको मुझे समझ में नहीं आरा कि आप क्या रहे है अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो इतना ही बता दीजे कि आपने अपने पती का खून क्यों किया मैरे मानिश को नहीं मारा और कोई पत्नी के अपने पति के पती को मारbelt इंग्य Since C.I.D. के इतने साल के अउनभव में हमने कई बार देखा है कि दो जीवन साथी एक दूसरे के जान के दुश्मन बन जाते है हमारे बीचे से कोई तरनाम नहीं था तो फिर बला मैं उन्हें क्यों मारूंगी तो फिर भेस मतल के मां क्यों गईती आप जे पता चल गया थी कि अकसर शेहर के बाहर जाने का बहाना बना कर वो हो ओटल में ठहरा करते थे मैंने एक दू बार उनसे पूछना भी चाहा पर उन्होंने सच नहीं बताया मुझे शक हो गया था उन पर इसलिए उने रंगे हाथों पकड़ना चाहती थी तो फिर पकड़ा क्यों नहीं दीवार में छेद करके ताका जहांकी क्यों कर रही थी मैं देखना चाहती थी कि होटल के कमरे में मनीश इसा क्या करते है जिसे करने की आजादी उसे घर में नहीं मिलती मैंने तस्वीरे भी खीची ताकि वो मेरे सामने मेरे चहरे पर जूटना बोल सके sir हमें और कब तक बैटना पड़ेगा hyag کہाना हमने कि हमारा मनीश की मोट में कोई हाथ नहीं कोई कहीं नहीं जायेगा जब तक मनीश का खानी पकला नहीं जाता कोई कहीं नहीं जाएगा होटल के तीसरे माले पे आप तीनों के लाबा कोई नहीं था जहर वाला आइडिया आप में से किसी एक का है क्योंकि सिर्फ आप तीनों जानते थे कि मनीश वाँ पे आने वाला है हम तीनों के लाबा उसे भी पता है यह उसे कौन है? Manish की Secretary Disha. Good morning, sir. Manish के सारे hotel की bookings, उसका सारा काम बोई संभालती थी. कहा रेती है Disha? पापा! आपनोग? C.I.D. दिशा जी, आपके boss Manish के खून के संभन में आप से कुछ सवाल करने है? जी, जरूर. पहले आप बताएए कि, आप क्या लेंगे चाय कॉफी ये ठंडा? कोई जरूरत नहीं है. अरे, जरूरत कैसे नहीं है? बहार इतनी गंनी है, निमोपानी तो पी लीजिये. मेरा लिया है. लिजीजु. नहीं. निमोपानी ही तो है, पी लीजिये. आप तो लेंगे ना. रहे ले लीजी. प्लीज, ले लीजिये ना. अरे, निमोपानी ही तो है. Thank you. प्लीज? ठीक है. जी कहीए, मैं क्या मदद क्या सकती हूँ आपकी? दिशा जी आपके बॉस मनीश के होटल की बुकिंग्स आप ही करती है ना? जी हाँ. मतलब आप अच्छी तरह से जानती थी कि मनीश जी दिली नहीं जाते हैं, बलकि यहीं होटल में ठहरते हैं. और यह सब जानते हुए भी आपने यह बात उनकी पत्नी को नहीं बताई. देखे, मेरी बॉस मिस्टर मनीश थी. ना की सुने ना मैटम. और मुझे उन्होंने जो कहा, मैंने वही किया. इसी बात के मुझे तउनक़ा मिलती थी. यह, यह, यह मुझे क्या हो रहा है? कोई मुझे मुझे मानने आ रहे! अजिए पासमा काना! मैं मार दूँआ! यह, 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 जाहाबाद। तिरिया बाद। कमाल की महमान नवाजी है नेमभुपानी फिलाने के बाहने जहर देदी एक C.I.D. ओफिसर को देखा, मैंने कुछी किया मेरे पासमेदाना मैंने कोई सेहने दिया किसी को दूरो जाँ मैंने किसी को नहीं बाला है मैंने किसी करी बारा! तुम के कहना चाहती हूँ तीशे? CID को खूब आता है तुम जैसे लोगों से निपटना दो साल से प्लैनिंग कर रही थे मैं उस Manish को मारने की और आखर मैं उसमें काम्याब हूँ ही गए ऐसा क्या भीगाना था Manish ने तुमारा? क्या पिकाना था? मेरे पापा! मेरे पापा अगर आज इस दुनिया में नहीं है तो उसका अजम्मेदार से वेक आप भी है Manish मेरे पापा का दोगा देकर हमारे सारी प्रॉपेटी अपने नम करवाली उसने हम सड़क पर आ गए तो मेरे पापा ने आथ पहत्या करके अपनी जान दे दी और उसी दिन से मैंने ठाग लिया था कि मैं उस आपमी को नहीं छोड़ूंगी इसलिए तो मुसकी सेकेटरी बन गए उस पे नज़र अखना शुरू करिया और काम को अंजाम उस दिन दिया जिस दिन Manish की बीवी सुनेना वाह उस होटल में आई ताकि सारा शक सुनेना पे जाए क्यों? हाँ और इस काम के लिए मैंने जॉनी को चुना और पुरे दो लाख रुपए देने काम आदा किया एक लाख रुपए काम से पहले और एक लाख रुपए काम के बात और सर मुझे पैसो की जुरत थी इसलिए मैंने आओ देका ना ताओ ने आलच में आकर मैंने आओ कर दी सर सही का है किसीने पैसा लालच और बदला इंसान को इतना अंधा बना देता है कि वो गुना के दलदल में थस्ता ही जाता है तुम लोगों ने ना सिर्फ मनीश को मारा बल्कि एक C.I.D. आफिसर की जान लेने की कोशिश की सक्त से सक्त सजा मेलेगी तुम्हे ले जाव इने चलो अरे फ्रेडी अब कैसी तबियत है तुम्हारी मैं ठीक हूँ ये तो अच्छा हुआ कि मैं एहन वक्त पे डॉक्तर के पास पहुच गया वहना लेने के देने पढ़ जाते सर अरे यार क्रिकेट मैच खिलने जा रहा है का दस्ताने पहन के गुम रहा है सर आज से मैं हर चीज को दस्ताने पहन कर ही हाथ लगाऊंगा अरे फ्रेडी एक CID ओफिसर को इतनी आसानी से कुछ नहीं होता एक छोटे से हाथसी से तर के तो अभी तो नजाने कितना होना बाकी है कितना देखना बाकी है हटाओ दस्तानों को हट